Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका रेलवे एनटीपीसी का जो है 10 जनवरी का सभी शिफ्टों का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 10 जनवरी के सभी शिफ्टों के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेलवे से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो दोस्तों आज हम लोग सेकंड शिफ्ट के प्रश्न देख लेते हैं, उसके बाद जो आपको फर्स्ट शिफ्ट का सारे प्रश्न जो है वो देखने को मिल जाएगा। तो सेकंड शिफ्ट में जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है ये कहाँ पर है, तो देखिए सतीश धवन जो अंतरिक्ष केंद्र है ना ये आंध्र प्रदेश में है। तो आंध्र प्रदेश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले इसकी स्थापना कब की गई थी, तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र का जो स्थापना है वो 1 अक्टूबर 1971 को किया गया था और इसका जो मुख्यालय है वो श्रीहरिकोटा में है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि वर्तमान में जो है भारत के उपराष्ट्रपति कौन है, तो भारत के उपराष्ट्रपति जो वर्तमान में ये वेंकैया नायडू हैं, तो वेंकैया नायडू जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका था कि पेनिसिलिन की खोज जो है ये किसके द्वारा की गई थी, तो पेनिसिलिन की जो खोज है ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि कॉबल की जो है फुल फॉर्म पूछी गई थी, तो देखिए कॉबल का जो फुल फॉर्म होता है वो कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज होता है और ये पहले भी जो आपका एनटीपीसी का एग्जाम में पूछा गया था, तो कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका आया था दोस्तों कि भारत में जो है स्वतंत्रता संग्राम किस युद्ध के बाद शुरू हुई थी, तो ये जो स्वतंत्रता संग्राम जो शुरू हुआ था ना वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद हुआ था, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका आया था कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो ये कहाँ पर है, तो देखिए विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है ये केरल के तिरुवनंतपुरम में है, तो तिरुवनंतपुरम जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले इसकी स्थापना कब की गई थी, तो 21 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ को किया गया था, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका था दोस्तों आईपीएल 2020 का जो है कौन सा संस्करण था, तो आईपीएल 2020 जो हुआ था आपका यूएई में, उसका जो संस्करण रहा था वो तेरहवां रहा था, तो तेरहवां जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और 2020 के जो विजेता टीम रही थी वो मुंबई इंडियंस रहा था, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका था दोस्तों मिस वर्ल्ड 2017 का खिताब मानुषी छिल्लर को जो है कहाँ दिया गया था, तो 2017 का जो विश्व का खिताब जीती थी ये मानुषी छिल्लर जीती थी, ठीक है। और इन्हें जो है कहाँ दिया गया था ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो चीन के जो है सान्या शहर एरिना में जो है ये दिया गया था। तो अगर देश पूछा गया होगा तो चीन जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, या फिर चीन में किस शहर में दिया गया था तो फिर आपका एरिना जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका था मिस वर्ल्ड 2019 कौन बनी है, तो ये भी आपको याद रखना है कि मिस वर्ल्ड 2019 जो बनी है ये टोनी एन सिंह बनी है और भारत की सुमन रॉय जो थी वो तीसरे नंबर पर रही थी, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है दोस्तों कि भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन थे, तो ये क्वेश्चन आपका इस प्रकार से पूछा गया था कि अक्टूबर 2020 में जो है भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन है, तो ये मनप्रीत सिंह है, तो मनप्रीत सिंह जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट फैक्ट की बात कर ले, महिला हॉकी टीम की कप्तान कौन है वर्तमान में, तो ये रानी रामपाल है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि भारत से जो है श्रीलंका को कौन अलग करता है, तो भारत से श्रीलंका को जो है ये पाक जलडमरू मध्य जो है वो अलग करता है, तो पाक जलडमरू मरू मध्य जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए अर्थशास्त्र के जनक कौन है, यानी यहाँ पे आपका जो है मॉडर्न इकोनॉमिक्स के जनक के बारे में पूछा गया था, ठीक है। तो मॉडर्न इकोनॉमिक्स के जो जनक हैं वो एडम स्मिथ हैं, तो एडम स्मिथ जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इससे पहले जो आपका ज्योग्राफी भूगोल का जो है जनक पूछा गया था, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन जो आप देखकर जरूर जाइएगा। नेक्स्ट आपका देखिए प्रधानमंत्री जनधन योजना जो ये किसके कार्यकाल में शुरू की गई थी, तो देखिए ये जो प्रधानमंत्री जनधन योजना है ना ये 28 अगस्त 2014 को इसकी शुरुआत की गई थी और किसके कार्यकाल में, तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में, ठीक है। तो नरेंद्र मोदी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि निम्नलिखित में से जो है कौन सी अफ्रीका की नदी नहीं है, तो जहाँ पे ऑप्शन में आपका अमेजन नदी दिया हुआ था जो कि दक्षिणी अमेरिका से होकर ये बहती है, ठीक है। तो अमेजन नदी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था दोस्तों कि परमाणु ऊर्जा का जनक जो है ये किसे माना जाता है, तो देखिए परमाणु ऊर्जा का जनक जो है ये होमी जहांगीर भाभा को माना जाता है, तो होमी जहांगीर भाभा आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था दोस्तों गांधी इरविन समझौता से कौन सा कथन सही नहीं है, तो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था, ऑप्शन मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, अगर आप एग्जाम देकर आए तो आप ये बता सकते हैं। उसके बाद आगे के शिफ्टों के लिए आपको सविनय अवज्ञा आंदोलन देखकर जाना है, खिलाफत आंदोलन के बारे में देखकर जाना है। एक क्वेश्चन आपका रहेगा निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत में नहीं है, तो इसका ऑप्शन जब तक मुझे नहीं मिलेगा तो मैं इसका आंसर नहीं बता पाऊँगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि who coined the term Brexit, Brexit को जो टर्म किए थे वो पीटर विल्डिंग के द्वारा किया गया था, तो पीटर विल्डिंग जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका आया था कि 2018 का जो है मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी कौन सा रहा था, तो 2018 का जो मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी रहा था वो गुरुग्राम रहा था, तो गुरुग्राम जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आया था दोस्तों कि रेगुलेटरी बॉडी यानी इंडियन कैपिटल मार्केट्स को जो है कौन ये ऑपरेट करता है, तो ये सेबी के द्वारा जो ऑपरेट किया जाता है, तो सेबी जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका था कि world first website of world wide web, तो H T T P slash info dot C CERN dot C H जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता, यही जो था वो फर्स्ट वेबसाइट था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था कि स्वदेशी आंदोलन में कौन से गरम दल के नेता भाग नहीं लिए थे, तो ये नरम दल के नेता थे गोपाल कृष्ण गोखले, तो गोपाल कृष्ण गोखले जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता।
उसके बाद आपका था कि दो समान रूप से मिले द्रव को जो है क्या कहा जाता है? तो दो समान रूप से मिले द्रव को जो वो सॉल्यूशन कहा जाता है। तो सॉल्यूशन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका देखिए राहुल गांधी ने चुनाव कहाँ कहाँ से लड़ा है? तो देखिए राहुल गांधी जो अभी तक अमेठी और ये वायनाड जो कि केरल में है, ये दो जगह से लड़े हैं। तो आपके ऑप्शन में इन दोनों में से जो भी दिया होगा वो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है 301 से 399 तक कितने तीन अंक जो है तीन आएंगे, ठीक है। तो I think यहाँ पे 119 या फिर 117 इस प्रकार से ऑप्शन दिया हुआ था, तो 119 जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए 500 से 599 तक जो है ये कितने बार विभाजित होगा 5 से, ठीक है। तो 500 से 599 तक जो आपके 5 से डिविजिबल होंगे वो आपका 19 बार हो गए, ठीक है। तो 19 जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि इको फ्रेंडली रॉकेट अंगारा जो ये किस देश से लॉन्च किया गया है? तो देखिए इको फ्रेंडली रॉकेट जो अंगारा है ये आपका रूस देश से लॉन्च किया गया है, तो रूस जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि 2019 में जो है कौन सा चक्रवात थाईलैंड में आया था? तो देखिए थाईलैंड में जो चक्रवात आया था 2019 में ये पाबुक आया था, तो पाबुक जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये पाबुक जो है भारत के किस क्षेत्र को प्रभावित किया था? तो ये भी आपको याद रखना है कि अंडमान क्षेत्र को जो है ये पाबुक प्रभावित किया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि 1944 में जो है गांधी और जिन्ना की वार्ता टूटने पर जो है कौन सी समिति बनी थी? तो 1944 में गांधी और जिन्ना की वार्ता टूटने पर जो है ये सप्रू कमेटी का गठन किया गया था, तो सप्रू कमेटी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि इकोलॉजी इज परमानेंट ये पुस्तक के लेखक का कौन थे? तो देखिए इस पुस्तक के जो लेखक हैं ये जॉर्जे अल्फ्रेड जेम्स हैं, तो जॉर्जे अल्फ्रेड जेम्स जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि नौ भाषाओं की कॉमन लिपि क्या है? तो देखिए नौ भाषाओं की जो कॉमन लिपि थी वो भारतीय लिपि थी, ठीक है। तो भारतीय लिपि जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस लिपि में होता था क्या था कि इस लिपि में अनेक भारतीय लिपियों का जो है समावेश हुआ है, इसलिए जो है भारतीय लिपि आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता। अब जो हम लोग प्रथम पाली के जो है क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो प्रथम पाली में जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन जो है ये कहाँ पर किया गया था? तो देखिए पृथ्वी सम्मेलन का जो आयोजन है ये रियो डी जेनेरो ब्राज़ील में किया गया था, तो रियो डी जेनेरियो जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आगे के शिफ्ट में अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था, तो ये 3 जून उन्नीस सौ बिरानवे से लेकर जो है 14 जून उन्नीस सौ बिरानवे तक चला था, ठीक है। और कहाँ पर? तो रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि शिमला समझौता 1972 में जो है किन दो राजनेताओं के बीच हुआ था? तो देखिए शिमला समझौता जो हुआ था वो 1972 में हुआ था और दो राजनेताओं का नाम पूछा गया था, तो ये इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली के मध्य हुआ था, ठीक है। तो इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आया था दोस्तों कि पीली क्रांति जो ये किससे संबंधित है, जहाँ पे ऑप्शन में आपका सरसों, गेहूं, चना और गन्ना, तिलहन आपका नहीं दिया हुआ था क्योंकि पीली क्रांति जो है वो तिलहन से संबंधित है, लेकिन आपका ऑप्शन में जो है सरसों, गेहूं, चना और गन्ना दिया हुआ था, तो सरसों जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन्होंने भी सरसों मारा होगा उनका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आया था दोस्तों कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की जो स्थापना ये कब हुई थी? तो देखिए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की जो स्थापना है ना ये उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, तो उन्नीस सौ सत्तावन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले इसका मुख्यालय कहाँ पर है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का, तो ये ऑस्ट्रिया के वियना में है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, तो परमाणु ऊर्जा का जो है शांतिपूर्ण उपयोग करना, तो इसका मुख्य उद्देश्य भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था दोस्तों कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो ये किस पर आधारित था? तो देखिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो आधारित था वो आपका महालनोबिस, पीसी महालनोबिस के मॉडल पर आधारित था, ठीक है। तो पीसी महालनोबिस जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले प्रथम पंचवर्षीय योजना जो ये किस पर आधारित था, तो प्रथम पंचवर्षीय योजना जो आधारित था वो हैराड डोमर पर आधारित था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, आगे के शिफ्टों में आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था कि प्रसिद्ध पुस्तक चंद्रकांता के लेखक कौन है? तो देखिए ये जो प्रसिद्ध पुस्तक चंद्रकांता था उसके जो लेखक थे वो देवकी नंदन खत्री थे, तो देवकी नंदन खत्री जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि सोल्डर में जो किसका मिश्रण है, यानी इस प्रकार से भी पूछा गया होगा कि सीसा और टीन मिलकर जो है ये किसका मिश्रण होता है, ठीक है। तो सीसा और टीन मिलकर जो है ये सोल्डर बनाता है, ठीक है। या फिर आपका सोल्डर किसका मिश्रण है, तो ये सीसा और टीन का है, ठीक है। तो सीसा और टीन जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना है ये कब हुई थी? तो देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना है ये सोलह सौ ईस्वी में हुआ था, ठीक है। तो 1600 जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यदि आगे के शिफ्ट में आपसे पूछा जाए कि ईस्ट इंडिया कंपनी की जब स्थापना हुई थी उस समय मुगल बादशाह कौन थे, तो उस समय जो मुगल बादशाह थे वो अकबर थे, तो ये भी आपको याद रखना है। और ब्रिटिश यानी अंग्रेज की जो प्रथम फैक्ट्री है वो कब खोली गई थी, तो वो 1608 ईस्वी में खोला गया था, ठीक है। और सूरत ये कहाँ पर खोला गया था, तो सूरत में। और उस समय जो मुगल बादशाह थे वो जहांगीर थे, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था दोस्तों कि वर्ली पेंटिंग जो है ये किस राज्य की महत्वपूर्ण पेंटिंग है? तो देखिए ये जो वर्ली पेंटिंग है ना ये आपका महाराष्ट्र राज्य का जो है महत्वपूर्ण पेंटिंग है, तो महाराष्ट्र जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है दोस्तों कि भारत द्वारा सर्जिकल स्ट्राइक जो है वो कब अंजाम दिया गया था? तो कल भी आपका स्ट्राइक से एक क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो भारत द्वारा जो सर्जिकल स्ट्राइक को जो अंजाम दिया गया था ये 28 सितंबर 2016 को दिया गया था। तो 28 सितंबर 2016 जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यूरी अटैक के बारे में भी जो आप जरूर पढ़ कर जाइएगा, यहाँ से भी हो सकता है कि आपके प्रश्न पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट, कल आपका जो है पुलवामा अटैक के बारे में पूछा गया था कि वो कब हुआ था, तो 14 फरवरी 2019 को हुआ था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था कि क्रोएशिया की सबसे बड़ी अवार्ड से जो है किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए क्रोएशिया की सबसे बड़ी अवार्ड से जो सम्मानित किया गया है ये रामनाथ कोविंद को सम्मानित किया गया है, जो कि भारत के प्रेसिडेंट है, ठीक है। तो रामनाथ कोविंद जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि मुगल बादशाह अकबर ने अकबर के दरबारी तानसेन की संगीत शैली पूछी गई थी। यहाँ पे ये इस प्रकार से नहीं पूछा गया था कि तानसेन जो है ये किससे संबंधित है, इस प्रकार से नहीं पूछा गया था, ठीक है। तो मुगल बादशाह अकबर के दरबारी जो तानसेन की संगीत शैली थी वो ध्रुपद गायन था, ठीक है। तो ध्रुपद गायन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि नीति आयोग के जो प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो देखिए नीति आयोग के जो प्रथम यानी अध्यक्ष होते हैं ना वो भारत के प्रधानमंत्री ही होते हैं, ठीक है। तो नीति आयोग के वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है भारत के? तो नरेंद्र मोदी हैं। तो के ऑप्शन में जो जवाहरलाल नेहरू और नरेंद्र मोदी दिया हुआ था, तो नरेंद्र मोदी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर आपके क्वेश्चन में दिया रहा है कि योजना आयोग के जो है प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो फिर जवाहरलाल नेहरू जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि योजना आयोग को जो अभी वर्तमान में नीति आयोग कर दिया गया है और इसकी जो स्थापना है ना ये 1 जनवरी 2015 को किया गया था, ठीक है। नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो 1 जनवरी 2015 को किया गया था। और ये योजना आयोग की स्थापना कब किया गया था? तो ये 15 मार्च 1950 को किया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है। और योजना आयोग को जो है अभी समाप्त करके नीति आयोग का स्थापना किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है तो दोस्तों कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ का जो मुख्यालय ये कहाँ पर स्थित है? तो आईएमएफ का जो मुख्यालय है ये वाशिंगटन डीसी में है और इसका स्थापना कब किया गया था? तो 1945 में किया गया था। बहुत बच्चे बोलेंगे कि 1946 में किया गया था, लेकिन मैं आपको बता दूं कि 1945 में इसकी स्थापना की गई थी। और विश्व बैंक तथा आईएमएफ दोनों का जो मुख्यालय है वो वाशिंगटन डीसी में है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका था कि इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019 से जो है किसे सम्मानित किया गया है? तो 2019 का जो इंदिरा गांधी का शांति पुरस्कार दिया गया था ये डेविड एटनबरो को दिया गया था, ठीक है। तो डेविड एटनबरो जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो देखिए भारत की जो प्रथम महिला राज्यपाल बनी थी ये सरोजनी नायडू बनी थी, जो कि उत्तर प्रदेश की बनी थी, ठीक है। तो सरोजनी नायडू जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात कर ले भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी? तो ये सुचेता कृपलानी बनी थी, तो ये भी आपको याद रखना है। और भारत की प्रथम महिला शासिका के बारे में अगर पूछा जाए तो फिर आपका रजिया सुल्तान जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि पूना समझौता जो है ये किन किन के मध्य हुआ था। तो देखिए पूना समझौता जो है ये गांधी जी तथा भीमराव अंबेडकर के मध्य हुआ था। तो गांधी जी तथा भीमराव अंबेडकर जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कब हुआ था? तो ये 1932 में हुआ था। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था दोस्तों कि कलपक्कम पावर स्टेशन का नाम क्या है। तो देखिए कलपक्कम पावर स्टेशन का जो नाम है ये मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन है, ठीक है। तो मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये कहाँ पर है? तो ये तमिलनाडु में है, तो ये भी आपको याद रखना है। मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन कहाँ पे है? तो तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था दोस्तों कि मसल्स में जब ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो कौन सा अम्ल का जो है निर्माण होता है? यहाँ अम्ल कर लीजिएगा, ठीक है। तो जो अम्ल का निर्माण होता है वो लैक्टिक अम्ल का जो है निर्माण होता है। तो लैक्टिक एसिड जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब आपके मसल्स में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है ना तो उस समय लैक्टिक एसिड का जो है निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए पीतल जो ये किसका मिश्रण है? तो देखिए पीतल जो है ये तांबा और जस्ता का मिश्रण है। तो तांबा और जस्ता जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि एक ही प्रकार के डाटा के समूह को क्या कहा जाता है? तो ये आपका कंप्यूटर से क्वेश्चन था। तो एक ही प्रकार के डाटा के समूह को जो है एरे कहा जाता है, ठीक है। तो एरे जिन्होंने भी मारा होगा उनका जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था दोस्तों कि बोकारो स्टील प्लांट जो है ये किसके सहयोग से बना था? तो देखिए बोकारो स्टील प्लांट जो है ना ये सोवियत संघ के सहयोग से बना था। तो सोवियत संघ जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था दोस्तों यहाँ पर कि किडनी की यूनिट कौन सी होती है? तो किडनी की जो यूनिट होती है वो स्ट्रक्चर और फंक्शनल दोनों जो होता है वो नेफ्रॉन होता है, ठीक है। तो नेफ्रॉन जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक आपका रीजनिंग से आता है कि हृदय हृदय का जो संबंध है वो कार्डियोलॉजी से, तो किडनी का संबंध जो है वो किससे होगा? तो किडनी का जो संबंध होगा वो नेफ्रोलॉजी से होगा। तो नेफ्रोलॉजी जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। नेक्स्ट आपका देखिए जब किसी खेत में जो है नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ानी होती है तो वो किस फसल का उगाया जाता है, ठीक है। तो फसल को जो उगाया जाता है वो दलहन यानी सरसों का जो है उगाया जाता है, ठीक है। तो सरसों जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर, दलहन जो आपका करेक्ट आंसर हो जाता। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि कामाख्या मंदिर जो ये कहाँ पर है? तो कामाख्या मंदिर जो है ये असम राज्य में, ठीक है। तो असम जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए वारली चित्रकला जो ये किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए वारली चित्रकला जो ये महाराष्ट्र राज्य से संबंधित है। तो महाराष्ट्र जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था दोस्तों कि तानसेन की संगीत शैली क्या थी? तो ये मैंने आपको बता दिया, ध्रुपद शैली जो आपका करेक्ट होता। नेक्स्ट आपका देखिए भूजल का उपयोग जो है खेती में सबसे कम कौन सा राज्य है? तो देखिए जहाँ पे ऑप्शन में आपका जो है राजस्थान दिया हुआ था, कौन सा राज्य करता है, जहाँ पे ऑप्शन में पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और उड़ीसा दिया हुआ था। तो राजस्थान जो है भूजल का उपयोग जो है खेती में सबसे कम जो है करता है, ठीक है। तो राजस्थान जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता।
नेक्स्ट आपका देखिए जहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है तो वो कैसा खेत होगा? तो देखिए जो जहाँ पर ज़्यादा बारिश होती है तो वो आपका वेटलैंड्स खेत होगा। तो वेटलैंड्स जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। तो इतने क्वेश्चन जो आज बच्चों के द्वारा मुझे फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के मिले हैं। इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन अगर आपको याद है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। मैं रात वाली वीडियो जो ऑल शिफ्ट का बनाता हूँ उसमें जो है सारे प्रश्न को जो है इंक्लूड कर लूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.